एवरीवन, Khushi ki rasoi में आपका स्वागत है। तो गाइस, आज हम बना रहे हैं चने और आलू की एक ऐसी रेसिपी जो कि बहुत ही चटपटी और स्वादिष्ट बनती है। और एक बार खाओगे ना तो बार बार बनाना पसंद करोगे। और बिल्कुल सिंपल तरीकों से हम आपको इससे बताने वाले हैं कि अगर आपको जल्दी हो घर में और कुछ ना हो बनाने को तो बहुत आसान रेसिपी के साथ आप इसे बना करके रेडी कर सकते हो। तो आइए हम रेसिपी को शुरू करते हैं।
सो गाइस, रेसिपी लास्ट में कैसी दिखने वाली है मैंने आपको दिखा दिया है। तो इसके लिए हम चार बॉयल आलू लेंगे और इसे बड़े बड़े पीस में कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम दो लोगों के लिए रेसिपी को तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो किस प्रकार से हम कट कर रहे हैं। अगर आपको किसी और साइज़ में मन है तो आप कट कर सकते हैं। फिर हम चलते कढ़ाई चढ़ा लेते हैं और गैस को हम ऑन कर लेते हैं और साथ में हम एक बड़ा चम्मच तेल डाल लेंगे। और साथ में ही हम बरी को फ्राई करेंगे तेल लाल होने पर। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो हम बरी को फ्राई कर रहे हैं। जब बरी चटकने लगे तो इसे हमें बाहर निकाल लेना है और फिर हमें इसे जीरे से छौंका देना है। तो यहाँ पर हमने जीरे से छौंका दिया, फिर बारीक कटी हुई प्याज हमने ऐड किया है। जब प्याज अच्छी तरीके से लाल हो जाए, ब्राउन जब तक ना हो जाए, तो आप देख पा रहे हो प्याज अच्छी तरीके से ब्राउन हो गई है। तो इसमें हम चने दाल को मिला लेंगे और मिला करके इसे थोड़ा सा भून लेना है ताकि इसका जो कच्चापन हो वो निकल जाए। तो इसे हमें अच्छी तरीके से भून लेना है थोड़ा सा। जब ये हल्का सा भून जाए तो हमें इसमें जो हमने टमाटर की प्यूरी बना रखी थी उसे हम ऐड कर देंगे। और फिर इसी के साथ हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर, साथ में ही हम धनिया पाउडर एक चम्मच, इसी के साथ हम थोड़ा सा गरम मसाला यूज़ कर रहे हैं और काश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए अगर आप स्किप करना चाहें तो आप कर सकते हैं। तो सभी चीज़ों को हमें ऐड करके अच्छी तरीके से भून लेना है। ये हमने थोड़ा सा तीखापन लाने के लिए लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। तो इसे अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। आप देख रहे हो ना, ये तेल छोड़ दिया है, तो हमें इसमें आलू और बरी दोनों को ही ऐड कर देना है। और इसमें स्वाद अनुसार हम नमक ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से चला लेना है। इसे हम जब मिला लेंगे तो एक गिलास हमें इसमें पानी ऐड करना है।
और पानी ऐड करके मिला लेना है। यहाँ पर आप ध्यान दें कि बॉयल आलू है तो पानी कम ही लगेगा। तो इसे मिला करके हम करीब 10 मिनट के लिए थोड़ा मीडियम फ्लेम पे रख देंगे ढक करके। तो गाइस 10 मिनट हो गए हैं और मैं सब्ज़ी को ओपन करके आपको दिखा रही हूँ। तो आप देख पा रहे हो कितनी अच्छी सब्ज़ी बन करके रेडी है। तो यहाँ देख पा रहे हो सब्ज़ी का पानी एकदम सूख लिया है। बहुत अच्छी तरीके से सब्ज़ी हमारी बन करके रेडी है। धनिया पत्ती डाल करके अब हम इसे सर्व करेंगे। तो गाइस आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा। तो गाइज़ अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.